इस कारेत्रम के पुन्यार जख है प्राचीन श्री दिगंबर जैन मंदिर पटपडगंज गाव दिल्ली अंतर्गत प्राचीन श्री अग्रवाल दिगंबर जैन पंचायद धर्मपुरा दिल्ली सन्योजट श्री मुनिराज चातुर्मा समिती पटपडगंज गाव दिल्ली मनोग्य मुनी 108 श्री विभंजर सागर जी मुनिराज कीजै समस्त मुनि संग कीजै आपने आपको आप में वर लिया चेतना को स्वयम ही प्रखर कर लिया वीतिरागी प्रभो हे महावीर जिन आदिनाथे प्रभो तुम होतारं तरं आपके द्वय चरण मे विनम्रे नमन आपके द्वय चरण मे विनम्रे नमन ये विराग गुरू ये विवजन गुरू है नमन देशरन दो समाधी मरण है नमन देशरन दो समाधी मरण हरें पूजी मनमटके सरवों में नमोश्त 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 में आज जोडे योदे सब लूप बंच वरमक्ष्टी पर बान कास्मन करेंगे ओमनमो अरि हन्तारम ओमनमो शेरिसे दारम अम्नमो आये रियाडम अम्नमो वज्यायाडम अम्नमो लो ये सवे साहूडम जै बुला नंतानन सिद्ध परमेश्टी भगवान की परम पोज आचर भगवन सकल किर्थी मुनिराज की आचर गुरुबर शी विराग सकर जी महमुनिराज की अहिन सामय विस्वे धर्म की महान भाव कल हम जान रहे थे धन जोडने से फायदा क्या है हर मातापिता अपने बच्चों के लिए धर्म धर्म जोडता है पैसा जोडता है उनकी भविस्थ के लिए कोई अपने लिए नहीं जोड़ता है कोई अपने लिए उस धन का उपयोग नहीं करता है जो भी कमाता है अपने बच्चों के लिए कमाता है किसी से भी बूच लो आप ऐसा किस के लिए कमा रहे है भविस के लिए भविस के लिए बच्चों के लिए वस उनी के लिए जोड़े जा रहे है हर पिता अपने बच्चे के लिए कुछ ना कुछ करना चाहता है वो कुछ करता है लेकिन ये भूल जाता है कि कर्म सिद्धान्द किसी को नहीं छोड़ता कर्म सिद्धान्द तो स्वयम का अपना अपना चलता है पिता पुत्र के लिए कुछ नहीं कर सकता और पुत्र पिता के लिए कुछ नहीं कर सकता है इसलिए तो कहा पूत सपूत तो काधन संच है पूत का पूत तो काधन संच है यदि तुमारा पुत्र सपूत्र है सपूत है तो धन जोडने से क्या फाइदा उसके अंदर योगिता है उसके अंदर काविलता है वो अपने पैसे कमा लेगा अपनी मेहनत करके और अपने दम पर सब कुछ कर लेगा आपको धन जोड़ने से क्या फाइदा है और दूसरा यदि तुमारा पुत्र कुपुत्र है को पुत्र खोटी संगिती में फसा हुआ है कपूत है तो धन जोड़ने से क्या फाइदा आप कितना भी धन जोड़ने न वो सब बरबात कर देगा नसे में, जुए में, सराब में सब कुछ बरबात कर देगा तो धन जोड़ने से फाइदा क्या है अच्छा है पुत्र तो भी धन जोड़ना ब्यर्थ है और खराब है तो भी धन जोड़ना ब्यर्थ है फिर जो धन है उसका सदुपयोग कर लो आप कमा रहे हैं आपके पुन्य की प्रताव से पैसा मिल रहा है आपको ऐसे ही नहीं मिलता हर किसी को थोड़ी पैसा मिल जाता है धन हर किसी को मिल जाएगा क्या एक व्यक्ति वो है व्यक्ति व्यक्ति दोनों है एक ही स्कूल में बढ़ते थे दो मित्र थे, एक ही स्कूल में बढ़ते थे एक जैसे जैसे करके, रगड़ रगड़ के, घिसट घिसट के अपनी क्लास को पार करता था किसी से पूँच के, किसी से नकल मार के, किसी से कुछ करके पास होता था और एक मित्र बड़ी मेहनस से लगन से एक कागरता से पढ़कर पास होता था और तौप करता था धीरे धीरे वो पास होते गए होते गए आंगे जब क्लास उची पहुँचे तो वह जो दूसरा मित्र था जिसको पढ़ने में मन लगता था लेकिन वो जैसे जैसे पास होता था उस व्यक्ति ने पढ़ाई छोड़ दी और जो पढ़ाई करता था तौप करता था वो आंगे चलता गया और आंगे पढ़ता गया पढ़ता गया पढ़ता गया और इसने इतना कोर्स किया इतना कोर्स किया भी टॉप का ओफिसर बन गया टॉप का ओफिसर एक बड़ा इंजिनियर में सबसे बड़ा इंजिनियर बन गया अब जो उसका मित्र था जो मित्र पढ़ता नहीं था वह मित्र मजदूरी करने लगता है क्योंकि नौकरी पर तो कोई रखता नहीं आता तो कुछ था नहीं तो मजदूरी करता है और एक दिन अफसर ऐसा आता है कि दोनों मित्र मिलते हैं और एक मित्र ओफिस में बेटा हैं एसी रूम में बेटा हुआ हैं कीबल एक साइन करना है और शाइन करने के उसके लाखों रुपे मिल रहे हैं उसको एक साइन के पास करना है बस कीबल विल पास करना है लाखों रुपे मिल रहे हैं और उसी के साथ पढ़ने वाला उसका मित्र 500 रुपए दिन की मजदूरी कर रहा है दिन बर सुबह से सामतर इट को, सिमेंट को, वजडी को ढोरा है साम को जाके जब उसको 500 रुपए मिल पाते हैं मजदूरी की दोनों एक ही है अब इसमें किसमा है किसका दोस हमारे दोरा किये गए पुन्न पाप का दोस हम जो कर रहे हैं वही फल मिल रहा है उसको पाप का फल मिल रहा है कि उसको मजदूरी करकर भी 500 रुपए मिल रहे है और उसको पुन्न का फल मिल रहा है तो पुन्न पाप ही क्यों ना करें? जब अच्छे कर्मों का फल अच्छा मिलना है और बुरे कर्मों का फल बुरा मिलना है तो सब को पता है कि जो अच्छे काम करेगा तो अच्छा पल मिलेगा और बुरे काम करेगा तो बुरा फल मिलेगा जब सबको ग्यात है, पता है, तो बुरे काम करो ही क्यों, अच्छे काम करो ना, अच्छे बलगी प्रात्ती होगी, धर्म, ध्यान, अच्छे, पाठ, जाप, स्वाध्याय, इस सब अच्छे काम कहलाते हैं, जिन से पुन्य की ब्रद्धी होती है, हम पुन्य की ब्रद्धी कर नहीं आप पहले याद नहीं आती भगवान की पहले जब परेसानी के पहले बड़ी आराम से एक बेक्ति मेरे पांज आया कहता है मुनी राज बहुत परेसान है मुनी क्या हो गया वोले पांच लाग रुपर का खाटा लग गया अस महीने हमने पांच लाग का खाटा लग गय मैंने बिरकोल अभी बताता हूँ तुम एक काम बताओ पिछले महीने की balance sheet क्या थी पिछले महीने की तो बहुत अच्छी थी मुनिराज पिछले महीने तो 10 लाग का फायदा हुआ था मैंने भाई एक बात बता जब 10 लाग का फायदा हुए था जब तो तु मेरे पास नहीं आये था क्यों मुनिराज 10 लाग का फायदा हुए कहिं दान करना हो तो बता दो तब तो नहीं आया और जब 5 लाग का घाटा लग गया तो रोते हुए आ गया क्यों? दुख में भगवान की याद आती है सुख में भगवान की याद नहीं आती है दुख में तो हे भगवान ये भगवान ये भगवान तुम ही हो और सुख में काईगे भगवान कैसे भगवान सुख में कोई याद नहीं करता तो आज के पंचमकाल की तो यही इस्थिति है, पंचमकाल की इस्थिति यह है, कि दुख में भगवान को सभी याद करते हैं, सुख में कोई भगवान को याद नहीं करता है, सुख में अल्द पंचिंदरी के पिसे भोग, सुख, शुक भोग रहा है, तो शुक में भगवान की आदा आती है, आपको आती है, आपको भी सिक आती है, है, मुंडी लाना भहत आसान है, किसी को नहीं आती है, सब जूटी-जूटी भूलते हैं, आती है, किसी को नहीं आती है, बताओं किस नहीं आती है, आपके गर में बढ़िय आपने सब के लिए खानाः बनाया है अच्छे-च्छे पकवान मने इए आपकी ठाली में बड़ीय-बड़ीय पकवान है साथ में गुलाब जामन भी रखा हुआ है और जैसे गुलाब जामन को आप खाते है मूह में गुलाब जामन जब रसना इंद्री के सुख भो गएंगे न कहां भगवान की याद आ रही है कोई भगवान की याद नहीं आ रही है और हाँ यदी वो गुलाब जामून गरम होता तो अब बताओ आता के नहीं भगवान का नाम अगर गरम गरम गुलाब जामून होता और मुमें जैसे जाता न जीब जल गई, भगवान अब भगवान, मनलब दुख मिला सो भगवान और चांसनी के स्वाद आ रहा था सो भगवान की याद नहीं आ रहे थी कमाल है मंदिर आ रहे थे, नंगे पैर आ रहे थे इतना सा छोटा सा पैर में कांटा चुप गिया, क्या बोलते हो हे भगवान इतना सा कांटा गया सो ये भगवान, वो इतना बुड़ा गुलाजवाल मुझ में गया, सो भगवान की याद नहीं आई कमाल है एक छोटे से, नंगे से, कांटे से दुख मिल गया है इसलिए, कभी ने क्या कहा कभी ने कहा दुख में सुमरन सब करे सुख में करे न कोई और जो सुख में सुमरन करे दुख का हे कोई कोई करता ही नहीं गया इसलिए तो कभी को लिखना पड़ा कभी को इसलिए तो लिखना पड़ा, कोई नहीं करता दुख में, सुख में, संता भाव धारन करके, जो प्रभु को भगवान को इस्मरन करता है उसके लिए कभी दुख होता ही नहीं है आपको पता, ज्यानी व्यक्ति को दुख नहीं होता जो ग्यानी व्यक्ति होते हैं उनको दुख होते ही नहीं है आपको कि ऐसा कैसी संभा है बिलकुल नहीं होता बता हूं क्यों इसलिए नहीं होता है क्योंकि ग्यानी व्यक्ति दुख में से भी सुख निकालने की कला जानता है यदि उसको दुख भी मिलेगा ना तो उसमेंसे भी वो सुख निकाल लेगा अच्छा है वो तो सीधा सीधा सुत्र बोलता है जो हो चुका अच्छा हुआ जो हो रहा है अच्छा हो रहा है जो आंगे होगा अच्छा होगा किसकी सोच है यह ज्यानी की सोच है इसलिए जीवन में दुख भी आया न वो दुख में से सुख निकाल लेता है मैं उदान दिया था न मंदिर से जा रहा था और एक्सिडेंट हो गया, गाड़ी ने मार दिया ठोकर, पैर में फैक्चर आ गया एड़िट कर दिया होस्पिटल में अग्यानी का क्याएगा देख ले, मंदिर कहा था क्या कल लिया तुमाएं भगवान ने पैर और टूड़ गया मंदिर जाने का परणाम देख ले, फल देख ले पैर टूड़ गया, कौन कह रहा है अग्यानी ज्यानी क्याएगा देख भाई मंदिर गया था उस मंदिर का फल देख पेर में बच गया हाथ तिरी जान चली जाती तो एक्सिडेंट हुआ था ऐसा एक्सिडेंट हुआ था जान चली जाती तो भगवान की दर्सन करके आ रहा था इसलिए पैर मे टल गया पैर ही जो टूटा वो तो ठीड हो जाएगा किसी पहचान ज्यानी दुख मिला न, दुख मैसी उसने क्या निकाल लिया सुक निकाल लिया यही तो ज्यानी की पहचान ہے इसलिए उसको दुख होता ही नहीं है दुख भी आएगा तो सुक निकाल लेगा, आदा ग्लास पानी पी नहीं मिला उसे, अग्यानी का कहेगा, आदा ग्लास खाली है, अग्यानी का कहेगा, आदा ग्लास भरा है, दोनों की बात सचे हैं, जूटे क्या हैं, दोनों की सचे हैं, अग्यानी कह रहा हैं, आदा ग्लास खाली है, और ग्यानी कहता है, आदा ग्लास भरा है, बात तो दोनों की सही है, लेकिन एक positive सोच रहा है, आदा ग्लास भरा है, कुछ नई से, कुछ तो अच्छा, ना मिलने से, कुछ तो मिला, कुछ तो मिला, ये कौन? ग्यानी सोच तकता है, ग्यानी कहता है, ग्यानी हमेशा अपने से नीचे को देखता है और अज्यानी अवेशा अपने से उपर को देखता है जो व्यक्ति अपने से उपर वाले को देखता है वो दुखी होता है जो अपने से नीचे वाले को देखता है वो सुखी होता है बिल्कुल आप अपने से हूचे बाले को देखोगी न अपने आप में हीन भामना लाओगी अरे इसके पास देखो मर्शडीज गाड़ी है मेरे पास तो स्कूटर है इसके पास देखो बंगला है बंगला मेरे पास तो किबल एक मंजली का मकान है कुछ है ही नहीं है मेरे गर में इसके द स्कूटर है, इसके पाद तो साइकल है, इससे तो अच्छा हूँ, मैं तो अपने खुद के मकान में रहता हूँ, यह तो किराय से रहता है, इससे तो अच्छा हूँ, यह तो दूसरे की नौकरी कर रहा है, मेरा खुद का बिजनिस है, मैं खुद का अपना ब्यापार तो कर रहा हूँ बहले ही 25 रुबे कमा रहा हूँ लेकिन खुद का तो है बस सुकी रहेगा तो अपने से नीचे देखने वाला हमेज़ा खुशी रहेगा ठीक है जो है जितना है क्योंकि उसे तसली है कि जो मिला जितना मिला मेरे भागे से तो मिला है जो मिला जितना मिला मेरे ही भागे से तो मिला है मैंने जैसे कर्म किये थे उसी का तो परणाम है उसी का तो फल मुझे पराफ्त हुआ है अब मैं उसको किसको मैं दोस्त दू कि तुमने मेरे साथ ठीक नहीं किया तुमने मेरे साथ ठीक नहीं किया मैं किसको दोस्त दूँ क्योंकि मेरे ही परिणाम है मेरे ही किये करम है उनका ही दुफल भोग रहा हूँ इसलिए आचर भगबन ने इतनी अच्छी बात बोली है उन्होंने कहा हर इस्तिती में धन जोड़ना भी अर्थ है निर अर्थक है क्या धन जोड़ना जितना कमाओ उतना उपियोक करो इसका क्योंकि पैसे धन की तीन गतियां होती है पहली गति होती है दान करना जितना आप कमारे अच्छे से अच्छा बढ़िया से बढ़िया दान करो अपनी आयका चौथा हिस्सा दान करना उत्कृष्ट दान कहलाता है अपनी आयका छटमा हिस्सा दान करना मध्यम दान कहलाता है और अपनी आयका दसमा हिस्सा दान करना ये जगन दान कहलाता है कुछ नहीं से कुछ अच्छा आप उतक्रिष्ण नहीं कर पा रहे जगन दान तो करो और इतना भी नहीं कर पा रहे तो एक लिमिट बांद दो एक सीमा बांद दो कि मैं अपनी आयका 2% दान करूंगा बस इतना तो बांद लो चलो 2% जादा हो रहा एक परशन बांद दो एक परसन अपनी आयका दान करेंगी अगर 10,000 रुपए महीं नहीं कमाता हूं तो एक जार और कम, जो 10 परशन ow गया 10 परशन हो गया एक जार रुप 좋아요 परसंटेज बांद लो कि इतना परसन हमें दान करना है अब अगर आप एक लाग कमाने पर एक हजार उपे आप दान कर रहे हैं कौन सी बड़ी बात है क्या फर्क पड़ेगा एक कुई मैंसे दो-चार भूने निकाल कि आपने दान कर दी तो क्या होगा लेकिन एक नियम हो जाएगा आपकी एक प्रतिग्या हो जाएगी एक सैयम हो जाएगा कि मैं अपने आएगा कुछ इस्ता दान करता ही हूँ बस चाहे कुछ हो जाए इतना दान मुझे करना है आप बैलेंस सीट निकाल लो आपकी बैलेंस सीट कितनी है जितनी भी balance sheet आप भी बच रहा हो, सेस जितना सारे खर्चे काट का जितना भच रहा हो, जितनी saving में बच रहा हो, उसमें सेस्सा बना लो, कि उतनी मैसे हम धर्म कारियों के लिए इतना ऐसा दान करेंगे, बस ये भी आपका दान है, आप दान कर सकते हैं, तो पहली यदि क्या काती मालूं कौन सी है, भोग, भोग करो आराम से बढ़िया, खुब खाओ, प्योग मौच करो आराम से, अच्छे अच्छे कपड़े पहनो, बढ़िया बढ़िया खाना पीना काओ, बचा बचा कर मत रखो, आराम से बढ़िया, ऐसे नहीं के उबली हुई दाल और रोटी खा रहे हो, और बढ़िया नोटों की घड़ियों सजा सजा के अलवारियों में रखते जा रहे, नहीं, बोले भविस में काम आएगा, भविस में काम आएगा, किसके काम आएगा, तो आए मरने के बाद काम आएगा, जितना आई हुए आराम से भोग करो बढ़िया, अराम स पैसे तो जोड़ते रहे लेकिन सरीर में बीमारी हो गई डॉक्टर को दिखा ने गए डॉक्टर ने कहा कॉलस्ट्रोल बढ़ गया तली उचीज नहीं कहा सकते अच्छा और बोले सोगर तो हाई लिबल पर है तीन सो साड़ी दिन सो हो गई है मीटा तो सूंग भी नहीं सकते खायो नहीं मीटा मीटा बन तली होई चीज बन नोटस आप क्या खाना है हुबला हुआ पानी पीना मुम की दाल को उबाल के बड़ी अब पत्ली बड़ी लेना और रोटी ना उपर की पपड़ी पपड़ी खाना बस मुटी रोटी नहीं घीज लगाना मत उसमें कोलेस्ट्रोल बढ़ जाएगा अब खाओ बेटा पहले खाले थे अच्छे पकवान अच्छे टाइम निकाल गे पहले पकवान खाले थे ब्यापार तो चलता रहता पहले शरीर का ध्यान रख लेते सरीर का ध्यान रखा नहीं सरीर का ध्यान रखा नहीं पैसे के चक्कर में सरीर का ध्यान नहीं रखा और अब सरीर के चक्कर में पैसे का ध्यान नहीं रखोगी डॉक्टर साब लगाओ जित्ता लग जाए लगा दो आप तो बस बचा लो चाहे कुछ हो जाए, मरना नहीं चाहिए, बचा लो आप तो पहले से ध्यान लखे लेते भीया सरीर का कम से कम पैसा तो नहीं बहाना पड़ता अब पैसे के पैसे बहारा है, शरी का शरी तोड़ दिया अच्छे से ध्यान लखो, भोग करो बढ़िया, अच्छे से पतीसरी नस्ट, नस्ट तो होनी होनी है, क्या लेके जाओगे, कहां लेके जाओगे, सरीर पे धागा तो लेके नहीं जाओगे, धन की तो दूर की बात, पैसा कहां लेके जाओगे, कहीं लेके नहीं जाते हैं, इतने लोभी लोग हुए, इतने लोभी लोग हुए, कि जिन्न सोया था सबसे बात करके और रहात में silent attack आगया सुबहें उठा ही न strengths पैसा काँ गया किसी को पते ही नहिं है स्विच बैंक पैसा रखा है वो तो कया सरक्राजार भागी सरकार के पास जाएगा न आपको तो मिले का नहीं कहीं नहीं मिलने इस नहीं नष्ठ हो गिया खतॉम अगिया खळा κιसी ने सीलिंग में चुपा दियेए। उओर सीलिंग करवादे टोंसे में उसमें फिल्लाइं गडदी मिडिकूल ठीक है रोchten अपका इसलोडे छा asks घ्क अज अगिरा, उसकी नोटोशेखे घ्रीए लेकिन मत अथ्यों लेकिन जृटas बातरूम की टाल्स में निकले थे, बातरूम की टाल्स के अंदर 2016 में जब मौडी जी ने नोट बंद कराये थे ना, 2016 में खुद-खुद के निकाले थे लोगोंने, निकालो भाईया निकालो, चेन्स करेंगे, बन्ना नाली में फेकेंगी, फिर ऐसे ही हुआ था कुछ नहीं है काम का इसलिए अच्छे से दान करो कम से दान करोगे पुन्य तो मिलेगा और बो पुन्य आपको अगली परियाए में काम आएगा आज आपने जैनकुल में जनम लिया है कैसे जनम लिया ऐसे ही ले लिया क्या ऐसे ही नहीं ले लिया माग देखिए, जैनकुल में जनम लेके, सम्मान ये परिवार में जनम लिया, जहां आराम से अपनी सम्मान लिया जाता है, सम्मान के साथ आपका नाम लिया जाता है, और पुन्न कमाया, मंदिर के पास आपका घर में लिगिया, और पुन्न कमाया, जरसन करने का सोभाग मिल सर्वांग सरीर मिला ये और पुन निखटा किया था जो श्रीजी को अपने हाथों में उठाने का अफसर मिला इतना बड़ा पुन अपने कत्रित किया था छोटी-बोटी बात नहीं है जिनेंदर भगवान तीन लोग के नात को आपने पने हातों से उठाया और अपने हातों स इस परियाए में जहां जहां आपने पुन किया होगा, वो पुन आपका बेकार कमी नहीं जाता, आपको उसका फल जरू मिलता है, कैसे? आपको मेड़क की कहानी याद है, वो मेड़क बावडी से जा रहा था, वो हाथी का फैर के नीचे आया, सबको याद है ना, रटी पढ़ी है सबको, आपको उसकी पूर परियाए पता है क्या है? मेड़क की पूर परियाए, मेड़क की पूर परियाए में वो एक सेट था, और वैस सेट बहुत धर्मात्मा था, जीवन परेंद उसने धर्म किया, बहुत धरम करता था, लेकिन सामाइक तो बड़ी तलीनता के साथ करता था, एक बार उसने प्रतिग्या कर ली, क्या एक दीपक जलाया और प्रतिग्या कर ली, जब तक ये दीपक जलेगा, तब तक मैं सामाइक करूगा, बस बैठ गया, आँख बंद करके, एक अंजाज होता हैं कि इतनी दिर में ये दीपक का तेल घी खतम हो जाएगा तो वो बैट गया सामाइक करने हो खतम होने वाला था घी का दीपक जो घी था वो खतम होने वाला था तेल घी तेल जो भी था खतम होने वाला था इतने में उसकी तेल लाती और दीपक को पूरा भर देती है फिर से पूरा भर गया अब सेट जी ने जैसे आंके खोली उन्हें का दीपक तो चूंकते हो याभी दीपक तो जल रहा है उनकी प्रतिक गया थी जब तक दीपक जलेगा तब तक सामाइक करेंगे उन्होंने फिर आखे बंद कर ली और फिर से सामय करने लगे फिर उन्होंने एक गंड़ा देड़ गंड़ा जो भी सामय की घी खतम होने बाला था कितने पतनी फिर आई बोले अरे हाथ तो लगता है बहुत लंबी ज़ान पे हैं और ध्यान में बिकन बादा ना आजाए चलो दीपक में तेल डाल देते हैं उसने लाके फिर से तेल डाल दिया वो फिर से दीपक भर गया सिर्ट जी की ध्यान खुला आँख खुली देखा उन्होंने दीपक जोंकते हुए फिर भी अब बैठे बैठे कंड सूक गया था बिल्कोई इतनी ज़ादा कंड सूक गया कि उन्हें बहुत जोरगी प्यास लग रही थी ठीक है आप होती तो क्या करें तो सच बताना इमानदारी से हम बता है क्या करते हैं प्रतिग्या थी न, प्रतिग्या थी धीपक जलता रहेगा, तो तब सामय करेंगे, अब वोले क्या करें, सेया तो हाथ हिला देता, या फूंक मार देता, सेड़ जी ने ऐसा ने किया, सेड़ जी तो बैट गया फिर से सामय करेंगे, लेकिन इतने आकुल व्याकुल परणाम ह क्यास के कारण कि अंदर से तडपन होने लगी कि पानी की भून्दना मिल रहे थी उसी समय उनके आयू करम की निसेक समात हो गए और उसी समय उनकी आयू करम का वंध हुआ अगली परियायका पानी के कारण उनकी मरन की प्राक्ति हुए उननों ने अन समय में संकलिस प्रणाम कर लिये तो संकलिस प्रणाम के समय पर जो आयू करम का बंद हुआ वो त्रेंज गती का बंद हो गया अपने ही बावुडी में वो जीव मेड़क बनकर जनम ले लिया उस जीव ने मेड़क बन का जनम लिया उसने तिरंच परियाए में चला गिया लेकिन जीवन पर जो पूर परियाए में पुन निखटा किया था बेकार नहीं किया बेकार नहीं किया जैसे ख़बर मिली नगाडे बच रही थी क्या हुआ महाभीर भगवान का समोच तरन आया अभी पुला चल पर बत पर मैं डग पंचिंद्री जीव उसके भी भाव हुए मैं भी भगवान की दरसन करने जाऊंगा मैं भी भगवान की दरसन करने जाऊंगा ऐसे भाव बनाए ओ भाव बनाए तो अपने घर से निकला भगवार के दर्शन करने के लिए कैसे निकला कैसे निकला मुह में पंकडी दबा के क्यों भाया कमल क्यों नहीं उठा पाया सामर्थ नहीं थी सीखना मैड़क से सीखना मैड़क क्या कहता है सामर्थ नहीं थी उसकी कमल उठाने की इसलिए उसने क्या उठाया एक पंक्री टोड़ ली मुझ से बस एक पंक्री टोड़ ली और अपने घर से कैसे निकला खाली आद निकला नहीं सीखो मैड़क से सीखो अपने घर से भगवान के दर्शन करने आओ तो खाली आथ नहीं आते हैं एक तिरंस गती का मेड़क जब अपने घर से निकलता है तो द्रब लेकर जाता है कि भगवान के चड़नों में द्रब चड़ाऊंगा अब उसके पास तो द्रब केवल कमल था और कमल पूरा ले जाने की सामर्थ नहीं थी इसलिए एक पंखड़ी को तोड़ कर वो फुदक फुदक कर जाने लगा क्या भाव थी उसके यदरचा भावेना प्रमुदित मना दर्दूर इह अर्चना के भावों को लेकर प्रमुदित मन से दर्दूर मला मेड़क एक मेड़क प्रमुदित मन से भगवान के दर्दूर करने अर्चना के भावों को लेकर जा रहा है कौनसे मन से कौनसे मन से प्रमुदित भाव से आप जैसे नहीं मुदित बना के आजाते हैं गर में छोड़ी सी परेसानी हो जाए पति-पति लड़ाई हो जाए साज भगवी लड़ाई हो जाए मूँ बना के मंदिर आ जाएंगे मंदिर में आएंगे भगवान इसामने खड़े हो जाएंगे ऐसे मूँ बना रहेगा जैसे चार थपड़ मार के जब असनी खड़ा की आओ के दर्दूर के नहीं खड़े को मंद मंद मुष्कान भगवान के ऊपर रहती ही रहती है भगवान को देखके ही मुष्कालो कम से कम बहिया अच्छे से मंद मंद मुष्कान प्रमुदित मन से भगवान के दर्शन करो सी को मेड़क से मेड़क कैसे प्रमुदित मन से जा रहा था अच्छे भावों से अर्चना के भावों को लेकर प्रिमोधित मन से मेटक जा रहा था खाली आदी जा रहा था, दरब लेके जा रहा था हुआ ग्या उसके साथ जणादासीत स्वरगी गोने गने सम्रिधा सुखनिधी छणवर में कहां चला गया वो स्वरगी हो गया एक छोटे से नन्ने से मेटक के उपर एक हाती का पैर पढ़ेगा तो क्या हालत होगी उस मेटक की, है ना ऐसी अपने अंदर जाग के देखना कि कि आप हाती से कम नहीं है और वो चीटी मेटक से कम नहीं है जो उपर देखके चलके आते हो चीटी पर पैर रख दिया वो चीटी की क्या हालत होती होगी जब आपका पैर उस पर पढ़ता होगा बिलकुल एक भार में छणा दासी दो जाती होगी वो मेटक भी छणा दासी स्वरगी हो गया छण भर में स्वर का देब बन गया और क्या मिल गया उसे गुर्णे गंशमरिदी सब कुछ मिल गया कितनी देर में छण भर में वो तो केवल भावों किसे जा रहता अर्चना के भावों से जा रहता भी पहुंचा थोड़ी था रास्ती में चला गया और उसका परणाम, उसका फल क्या मिला? उसी जनम का पुन्न ही है पूर जनम की पुन्न है जो उसके भाव हुए कि मैं दर्सन करने जाओं आज आप यहाँ पर दर्सन करने आप आ रहे हो मुनिराज के पास मुनिराज की बाणी सुनने का अफसर मिल पाना है यह पूर जनम का पुन्न है हर कोई नहीं सुन पाता कई लोग ऐसे होंगे घर पे अभी चद्दर ओड़के सो रहे होंगे अभी उठे भी नहीं होंगे सो रहे होंगे और इंतजार कर रहे होंगे चाहे का बैट्टी का बैट्टी मिलेगी जूठे मूँ बस सीधे उठेंगे और सीधी चाहे लेंगे और सुर जान दो जितने भी जीव जन दोंगे साब अंदर गुटक जाओ बहार नहीं जाना चाहिए अंदर के अंदर वाफिस गुटक जाओ बैट्टी वाले ऐसे भी लोग होंगे जो बैट्टी पीने का इंतिजार कर रहे होंगे पुन्यात्मा जी धर्मात्मा जी भी ऐसे समय में प्राता काल की बेला में और भगवान की दर्सन पूजन पाठ करके अपने दिन की सुरुवात करता है वो पुन्यात्मा जी होता है निस्चित तो मेड़क छड़ बर में गुड़गर समरिद्धी को प्रात कर लिए तो कभी यहां पर कहता है लभन्ते सद भक्ता सिव सुख समाजम की मूतदा क्या कहते हैं लभन्ते सद भक्ता एक सच्चा भक्त जब एक मेड़क को सुर के देख के पर आए मिल सकती है तो एक सच्चा भक्त जिनेंद भगवान के दरसन करने आए और उसे सिव सुख समाजम कैदि उसे मोक्ष सुख मिल जाए तो किमूतदा कौन सी बड़ी बात है जब एक तिरेंज को देख परया मिल सकती है अर्चना के भावों को से जाके पूजा करके तो एक मनुस्य के लिए मोक्ष मिल जाए तो कौन सी बड़ी बात है कोई बड़ी बात नहीं है इसलिए भगवान के दरसन करो तो बड़े भावों के साथ करो एकागरिता से तलीनता से आनंद के साथ पिरमुदित मन से मन जूम जाए भगवान के दरसन करके जब आप भगवान के दरसन करने मंदर की गेट में एंट्री करो तो भगवान की छबी आपको निहार जाती है दिख जाती कि नहीं सामने से दिख जाती है और जैसी भगवान की छबी दिखे न तो एक line न, न, मन में घूमना चाहिए आपके, कौन सी line, धन्न भाग मेरो उदय आयो, दरस प्रभूजी को लखिलयो, बस एक line मन में घूमना चाहिए, भगबन धन्न भाग मेरा उदय आया कि आज मुझे आपके दरसन मिल गए, क्या पता, रात को सोया था और सुबह नहीं उ झाल